हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का GENUINE CLASSES में। सभी प्यारे साथियों को नमस्कार। राजस्थान reet bharti 2025 की हम लोग बात करेंगे दोस्तों। रीट प्री और रीट मुख्य परीक्षा जो आपके यहाँ पर थर्ड ग्रेड टीचर भर्ती है दोस्तों, इसको लेकर भी एक अपडेट सामने आ रही है। एक ट्वीट वायरल हो रहा है, कितनी सच्चाई है उस ट्वीट की मैं आपको बताने वाला हूं। उसमें बताया जा रहा है दोस्तों कि जो आपकी एग्जाम है उसकी एक डेट बताई जा रही है, क्या वो डेट ठीक है या नहीं है। लगातार आपके कॉल मैसेज आ रहे हैं, कमेंट आ रहे हैं, काफी बच्चे परेशान हो रहे हैं, सर इतनी जल्दी मुख्य परीक्षा की डेट भी कैसे आ गई, कितने पदों पर भर्ती होगी, कोई तीस हजार बता रहा है, कोई साठ हजार बता रहा है। तो पूरी की पूरी सच्चाई यहाँ पर जानेंगे। इसके अलावा एलिजिबिलिटी को लेकर दोस्तों यहाँ पर बात करेंगे और कैसे तैयारी करनी है, क्या आपका प्रोसेस होना चाहिए, उसकी भी हम लोग बात करेंगे। तो लास्ट तक वीडियो को जरूर देखें। आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो जो ट्वीट आपका देख, जो वायरल हो रहा है, मैं यहाँ पर ले नहीं पाया उसको ट्वीट को, लेकिन आपने देख लिया होगा, ठीक है ना। राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड का कोई ऑफिशियल ट्वीट है वो, और वेबसाइट तो मतलब जो हैंडल है वो तो ठीक नहीं है, ठीक है ना, अनऑफिशियल हैंडल है, लेकिन उसमें ब्लू टिक लगा हुआ है, तो काफी बच्चे परेशान हो रहे हैं कि भाई ये रियल तो नहीं है। उसमें बताया जा रहा है कि जुलाई में आपकी जो मुख्य परीक्षा है, रीट मेंस जो है दोस्तों आपका, यानी तृतीय श्रेणी शिक्षक भर्ती जो है आपकी जो मुख्य परीक्षा है वो आपकी जुलाई में बताई जा रही है। अगर जुलाई में मुख्य परीक्षा होती है दोस्तों तो फिर तो काफी कम समय यहां पर है, ठीक है ना। लेकिन मैं आपको बता देता हूं अभी कुछ भी क्लियर नहीं है, वो अनऑफिशियल यहां पर दोस्तों ट्विटर हैंडल है और उसी पर वो ट्वीट है कि भैया जो आपकी प्री एग्जाम है वो तो जनवरी में है, तो प्री के बारे में तो दोस्तों यहाँ पर शिक्षा मंत्री बता चुके हैं, तो उसकी तो कोई दिक्कत है नहीं है, है ना। और प्री के बारे में तो ऑफिशियल अपडेट आई थी तो सभी ने वीडियो बनाई है, वो तो आपको भी पता है कि प्री तो होने वाली है। लेकिन जो मेंस परीक्षा है, जो मुख्य परीक्षा है, कितने पदों पर होगी और कब होगी, इसको लेकर कोई भी अपडेट नहीं है। जब तक कोई ऑफिशियल अपडेट, कोई ऑथेंटिक अपडेट सरकार के द्वारा या कर्मचारी चयन बोर्ड के द्वारा नहीं आती है, क्योंकि देखो मुख्य परीक्षा तो कर्मचारी चयन बोर्ड ही लेगा, और कर्मचारी चयन बोर्ड के तो भैया आजकल इतने सारे ट्वीट आ रहे हैं, हर मिनट में हर सेकंड में ट्वीट आ रहे हैं कि भाई ये चीजें हैं, ये अपडेट हैं, ये एग्जाम है, ये एडमिट कार्ड है। तो भाई तुम लोग ऐसे ही जो है अफवाहों पर, झूठे ट्वीट पर जो है यकीन मत करो। देखो सोशल मीडिया का यहाँ पर पॉजिटिव जो है पॉइंट भी है तो नेगेटिव भी है कि लोग बाग झूठी खबर बना देते हैं और बच्चों को परेशान करते हैं। इसीलिए मैं आपसे कहूंगा कि जब तक कोई ऑफिशियल यहाँ पर दोस्तों ट्वीट नहीं आ जाता, राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड का, राजस्थान सरकार का या किसी भी दोस्तों अधिकारी का कोई बयान नहीं आ जाता, किसी मंत्री का कोई बयान नहीं आ जाता, तब तक आप यकीन मत करिए, है ना। हाँ, रीट प्री यहाँ पर जो है उसको लेकर खबरें आ चुकी हैं कि आपका यहाँ पर जो रीट प्री है वो जनवरी में होगा। बिल्कुल जनवरी के दूसरे सप्ताह में बताया जा रहा है कि 20 जनवरी तक आपका जो रीट प्री एग्जाम है वो हो सकता है। अब यहाँ पर दोस्तों राजस्थान शिक्षक पात्रता जो परीक्षा है आपका रीट है, उसकी आप लोग यहाँ पर तैयारी करते रहें और उसकी न्यूज़पेपर में भी अपडेट आ रही है, मैं आपको दिखा देता हूं। देखिए बोर्ड ने वेबसाइट से रीट 2021-22 के लिंक को हटा दिया है, अब 2024 का अपडेट वर्जन लेकर आएंगे, ठीक है ना, क्योंकि 2022 में पहले हुआ था रीट, अब 24 में हो रहा है, तो पुराना सब कुछ उन्होंने हटा दिया। अब नए सिरे से पूरा का पूरा एक पैटर्न होगा, एक पूरा एक सिलेबस होगा, जो भी इंफॉर्मेशन होगी वो नए सिरे से यहाँ पर आपको मिलेगी दोस्तों, ठीक है ना। अब यहां पर देखिए कि रीट 2024 10 लाख से अधिक अभ्यर्थियों के फॉर्म भरने की संभावना है कि कम से कम इस बार 10 लाख से अधिक फॉर्म जाएंगे।
और इसके अलावा दोस्तों 2021 में पात्रता निश्चित अवधि के लिए थी, 2024 में बीएड पूरी करने वाले भी शामिल होंगे, ठीक है ना। जिनकी बीएड 2024 में कंप्लीट होगी वो अभ्यर्थी भी यहाँ पर दोस्तों शामिल होंगे। अब वैसे तो रीट प्री की जो यहाँ पर पात्रता को लेकर, जो फॉर्म भरने को लेकर, एलिजिबिलिटी को लेकर दोस्तों कि भाई कौन-कौन यहाँ पर जो है फॉर्म लगा सकता है, क्या जो यहाँ पर बीएड फर्स्ट ईयर, फर्स्ट ईयर के अंदर या सेकंड ईयर के अंदर, बीएसटीसी फर्स्ट ईयर या सेकंड ईयर के अंदर जो आपके यहाँ पर अध्ययनरत स्टूडेंट है, क्या वो फॉर्म लगा सकते हैं? बिल्कुल यहाँ पर दोस्तों आपके फॉर्म जो है लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि उसमें जो टेट होता था पहले और जो आपका अभी 2022 में जो रीट हुआ था उसमें यहाँ पर अपडेट भी थी जो मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था कि अध्ययनरत होना चाहिए। अध्ययनरत आप फर्स्ट ईयर में हो, सेकंड ईयर में हो, आपका यहाँ पर एग्जाम देख सकते हैं। तो प्री का एग्जाम तो आप लोग दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जो आपकी मुख्य परीक्षा है, मान लीजिए जुलाई में ही आपकी मुख्य परीक्षा हो गई, तो जुलाई तक आपका अंतिम वर्ष का परिणाम आना चाहिए, जो पॉसिबल नहीं है। अगर आप फर्स्ट ईयर में अभी हैं, 24-25 में सेशन में अगर आप फर्स्ट ईयर में हैं तो आपका जुलाई तक कैसे परिणाम आ जाएगा फाइनल ईयर का? आएगा ही नहीं। अभी तो आप फर्स्ट ईयर में है ना, तो यहाँ पर डिपेंड करता है कि मेंस परीक्षा कब होगी, यहाँ पर रीट की जो मुख्य परीक्षा है वो कब होगी। इसीलिए जो अंतिम वर्ष के स्टूडेंट है, अगर जो अभी बीएड, जिनकी बीएड चल रही है, जिनकी बीएड चल रही है राजस्थान से, मैं आपको क्लियर कर देता हूं, जिनकी बीएड राजस्थान से चल रही है, जो अभी अंतिम वर्ष में हुए हैं, तो प्रथम वर्ष का उनका भी परिणाम भी नहीं आया, अभी कल जाके ही अंतिम वर्ष का परिणाम आया है। राजस्थान विश्वविद्यालय बीएड का अंतिम वर्ष का परिणाम कल आया है, तो वो अब एलिजिबल हो चुके हैं। जिनका यहाँ पर दोस्तों परिणाम आ चुका है, जो फाइनल ईयर में थे 2000 यहाँ पर चौबीस, तेईस चौबीस वाले सेशन में, तो उनका तो यहाँ पर क्लियर हो गया, वो तो अब बीएड हो चुके हैं। लेकिन जो अभी फाइनल ईयर में हुए हैं, जैसे कि कोई विद्यार्थी है जो यहाँ पर 24-25 सेशन में फाइनल ईयर में है, तो उसका परिणाम कब आएगा? अब उसकी एग्जाम कब तक होगी? तो एग्जाम ही आपकी जुलाई अगस्त में होती है, परिणाम आपका अक्टूबर नवंबर में आएगा। तो क्या अक्टूबर नवंबर में आपकी रीट मेंस होगी? अगर आपकी रीट मेंस 2025 के अक्टूबर नवंबर में होती है तो आपके मेंस से पहले आपका रिजल्ट आना चाहिए, है ना, मेंस से पहले आपका रिजल्ट आना चाहिए। तो मुख्य परीक्षा की तो बात यह है, तो मुख्य परीक्षा में तो अंतिम वर्ष आपका कंप्लीट होना चाहिए, आपकी मुख्य परीक्षा की एग्जाम से पहले आपका जो रिजल्ट है, जो परिणाम है, वो आ जाना चाहिए, ठीक है ना। लेकिन यहाँ पर प्री का फॉर्म आप लोग लगा सकते हैं, एग्जाम दे सकते हैं, कोई समस्या यहाँ पर नहीं है, ठीक है ना, क्योंकि उसमें साफ साफ लिखा हुआ है कि अध्ययनरत स्टूडेंट ही फॉर्म यहाँ पर लगा पाएंगे, तो कोई दिक्कत नहीं है, है ना। बाकी जब आपका नोटिफिकेशन आएगा रीट का तो और चीजें क्लियर हो जाएंगी। नोटिफिकेशन का आप लोग वेट कर लो, तैयारी करते रहो, क्योंकि अगर आप बीएड कर रहे हैं, बीएसटीसी कर रहे हैं, तो आपको मास्टर तो बनना ही है, शिक्षक भर्ती की तैयारी आपको करनी है, तो वो आप लोग तैयारी करते रहिए, ठीक है ना। 2022 की रीट की स्थिति क्या थी यहाँ पर कि भाई काफी ज्यादा मैं पहले आपको बता चुका हूं, 2021 की स्थिति मैं आपको बता चुका हूं, ठीक है ना। यहाँ पर 2021 में पात्रता निश्चित अवधि के लिए थी। आ, आ, अब दोस्तों यहाँ पर क्या पात्रता जो जिन्होंने पहले रीट कर रखा है उनको वापस से देनी है, अगर ऐसा हुआ तो फिर तो संख्या बहुत ज्यादा जाएगी। लेकिन जिन्होंने जिन्होंने रीट दे दी थी उस समय जो शिक्षा मंत्री थे उन्होंने कहा था कि हमने जो रीट की पात्रता है वो आजीवन कर दी। अब रीट की पात्रता आजीवन कर दी, जिन्होंने पास कर रखी है, भाई जो जनरल कैटेगरी के हैं साठ परसेंट आपने बना रखी है, एस सी एस टी के पचपन परसेंट आपने बना रखी है, तो आपकी पात्रता तो क्लियर है, आपको वापस से रीट देने की आवश्यकता नहीं है। अब यहाँ पर जो रीट देंगे वो नए स्टूडेंट देंगे, एक तो वो जिनका पिछली बार क्लियर नहीं हुआ था वो देंगे, ये जो नए अभी जो है यहाँ पर एलिजिबल हुए हैं वो कैंडिडेट आपका रीट प्री देंगे, ठीक है ना। तो अभी आपका फोकस दोस्तों रीट और मेंस दोनों पर होना चाहिए, क्योंकि रीट मेंस में प्री और मेंस में कुछ आपके सिमिलर भी है। आ, देखो लैंग्वेज उसमें भी आती है, उसमें भी आती है, एक जी के आपको अलग से पढ़ना है, बाकी सब्जेक्ट भी उसमें पढ़ना पड़ेगा, साइकोलॉजी पढ़ना पड़ेगा। तो कुल मिला के अगर आप प्री मेंस की तैयारी करेंगे तो यहाँ पर प्री तो आपका क्लियर हो ही जाएगा, क्योंकि उसमें तो आपको एक आ, क्या चाहिए, क्वालिफाई करना है। भाई प्री को तो ओनली क्वालिफाई करना है। अगर आप यहाँ पर जनरल के हैं तो आपको साठ परसेंट बनानी है, है ना, तो इसको क्वालिफाई कर लिया। लेकिन जो आपका जो यहाँ पर नौकरी लगेगी वो तो मेंस से लगेगी, तो मेन फोकस तो आपका मेंस पे होना चाहिए। जैसे कोई आरएस की तैयारी करता है या यूपीएससी की तैयारी करता है, वो किसके हिसाब से करता है, मेंस के हिसाब से करता है। तो आपका फोकस भी यहाँ पर मेंस पे होना चाहिए, क्योंकि अगर आप मेंस की तैयारी करेंगे तो रीट प्री तो आपका निकल ही जाएगा, ठीक है ना। या आपको डर लग रहा है कि मैं तो पहले प्री निकालना है तो प्री पे फोकस करो, ठीक है ना। और GENUINE CLASSES पे जल्दी आपको इसकी जो मेंस की या प्री की जो क्लासेज हैं वो देखने को मिलेंगी। हमारा जो Telegram चैनल है आपका GENUINE CLASSES का, उसका लिंक आपको कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा या डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, वहां पर ज्वाइन कर सकते हैं। तो ये दोस्तों यहाँ पर अपडेट सामने आ रही है। तो ऐसी जो अफवाहें हैं उनसे दूर रहो कि भैया आपका मेंस अभी जुलाई में होगा। ये तो एक एक यहाँ पर खबर भी आई थी कि अभी विदेश यात्रा पे जा रहे हैं हमारे भजन लाल जी, जो हमारे सीएम साहब हैं, और अभी चुनाव भी आने वाले हैं, उपचुनाव वगैरह आने वाले हैं, पंचायत चुनाव आने वाले हैं, तो उनसे पहले जुमला है एक तरह से कि भाई रीट का आएगा, बड़ा मेला लगेगा, ऐसा कुछ है। तो यहाँ पर देखो आप प्री एग्जाम की फिर भी हम कह सकते हैं कि प्री पात्रता परीक्षा तो ले ही सकते हैं ये लोग, लेकिन अभी कितने पदों पर भर्ती आएगी, कोई बता रहा है तीस हजार पद है, कोई बता रहा है साठ हजार पद है, तो अभी कुछ भी क्लियर नहीं है। और जब तक क्लियर नहीं है आपका फोकस ओनली स्टडी पर होना चाहिए। इन खबरों से बचें कि भाई इतने पदों पर भर्ती आएगी या दोस्तों आपके यहाँ पर इस महीने में होगी, जब होनी होगी तो हो जाएगी। आपका काम है पढ़ाई करना। आप स्टूडेंट हैं, आप प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं, आप एस्पिरेंट हैं। अगर आप यहाँ पर शिक्षक बनना चाहते हैं तो आप ओनली पढ़ाई करो, जो चीजें होनी हो तो हो जाएंगी। अगर उसके भरोसे रहोगे कि मैं तो नोटिफिकेशन आऊंगा तब पढ़ूंगा, या दोस्तों मैं आप यहाँ पर दोस्तों बाकी जो चीजें हैं तब होंगी तब पढ़ूंगा, तो ऐसी कोई बात नहीं। अगर आप ऐसे पढ़ोगे तो सिलेक्शन होगा ही नहीं। आप ओनली टारगेट मानो कि मुझे शिक्षक बनना है, अब जब भर्ती होगी तब हो जाएगी, है ना। तो ये सारी इंफॉर्मेशन थी जो मैंने आपको बता दी है। इस प्रकार की और अपडेट पाने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।